नमस्कार, जय साई राम। मैं Brijmohan Suri, motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। ये चैनल आपका अपना चैनल है। आप जानते हैं प्रतिदिन मैं एक नया विषय लेकर आपके समक्ष हाजिर होता हूं। तो आज नया विषय लेकर मैं हाजिर हूं। तो आइए सुनते हैं आज का नया विषय। जय साई राम, जय गुरुदेव। पावन पर्व गुरु पूर्णिमा, गुरु पूजा का दिन पाँच जुलाई को है। चंद्र ग्रहण भी है। साढ़े ग्यारह बजे के बाद आपको पूजा करनी है, पहले बता चुका हूँ। आज मैं बताने वाला हूँ कि हम गुरु का प्रेम, गुरु का आशीष कैसे लें। पहले क्या होता था कि गुरु के पास शिष्य कम होते थे, तो जब शिष्य गुरु के पास जाते थे तो गुरु कुछ पैसे देकर उनको आशीष दिया करते थे और भक्त जो है उन पैसों को अपने लॉकर में रखता था, तो उसका धन धान्य बढ़ता था। हम अपने गुरु के पास जाते थे, वो एक कॉइन देते थे, या वैष्णो माता जाते थे, वहाँ से भी खजाना मिलता था, जिस मतलब कुछ पैसे मिलते थे जिसे खजाना कहा जाता था। आज हम अपने गुरु के पास जाए बिना ये खजाना कैसे प्राप्त करें, मैं ये आपको बताने वाला हूँ। यदि आप मेरे बताए टोटके को करते हैं तो पक्की बात है कि आपके पास बहुत तेज़ी से धन आएगा। एक कॉइन चांदी का है तो ठीक है, कागज़ का है ठीक है, लोहे का है ठीक है, अपने गुरु के श्री चरणों में रख दें और पड़ा रहने दें। गुरु पूर्णिमा वाले दिन एक कॉइन अपने गुरु के चरणों में रख दें, चाहे आज ही रख दें, और गुरु पूर्णिमा के अगले दिन सावन का महीना शुरू हो रहा है, सावन के महीने की भी वीडियो मैंने डाली है, जरूर देखिएगा। छः तारीख को उसको उठाकर अपने लॉकर में रख लें। पर्स में भी रख सकते हैं, लॉकर में भी रख सकते हैं, अपनी दुकान बिजनेस के गले में भी रख सकते हैं। आप देखेंगे तेज़ी से धन आपके पास आएगा। इसको रखने मात्र से तेज़ी से धन आएगा। अब यहाँ पर यह सवाल मत कीजिएगा कब तक रखना है। अरे भाई, ऐसी चीज़ें तो पड़ी रहनी चाहिए, कब तक रखने का सवाल कहाँ से उठता है। जब तक लाभ चाहिए रखो, नहीं लाभ चाहिए तो ले उठाकर खर्च कर लो।
ये बहुत लाभकारी उपाय है, बहुत लाभकारी टोटका है, इसको आप अवश्य कीजिएगा। इससे गुरु का आशीष मिलता है। ये सोच कर रखिए कि ये गुरु ने आपको दिया है, ये गुरु ने अपने हाथों से आपको दिया है। एक्चुअल में लॉजिक ये है कि वह पैसे अभिमंत्रित हो जाते हैं और आपके लॉकर में जब जाते हैं तो वहाँ पर यदि कोई नेगेटिविटी है, नज़र लगी है, कोई किया कराया है, उसको समाप्त कर देते हैं और आपके धन को पवित्र कर देते हैं, जिससे कि आपके पास फिर धन तेज़ी से आने लगता है और टिकता भी है। बहुत सारे लोग कहते हैं धन आता है टिकता नहीं है, खर्च हो जाता है। तो इस एक को करने से धन आएगा और अच्छे कामों पे खर्च होगा। ज़रूरी ये भी होता है कि जो हमारे पास धन आ रहा है बीमारियों पे खर्च ना हो जाए, फजूल कामों में खर्च ना हो जाए, अच्छे कामों पे खर्च हो। जब अच्छे कामों पे धन खर्च हो तो समझो परमात्मा आपके करीब हैं। ये उपाय करने से धन अच्छे कामों में खर्च होगा और आप सुखी रहेंगे, प्रेम पूर्वक रहेंगे। अब मैं यहाँ आपसे इजाज़त चाहूँगा। यदि आपको कोई समस्या है, जन्म कुंडली से रिलेटेड नहीं है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, उसका जवाब आपको तीन चार दिन में मिल जाएगा। यदि आप जन्म कुंडली से रिलेटेड कोई समस्या बताएंगे तो आपको जन्म कुंडली दिखानी पड़ेगी। जन्म कुंडली दिखाने की फ़ीस सात सौ रुपये होती है, जो हम परमार्थ के कार्यों में इस्तेमाल करते हैं। सात सौ रुपया आपसे लेते हैं तो हम सेवा भाव में लोगों में भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये जन्म कुंडली यदि आपने दिखानी है वो भी आपको व्हाट्सएप पर ही भेजनी पड़ेगी। जवाब उसका आपके जन्म कुंडली के अनुसार मिलेगा। साधारण जन्म कुंडली है तो तीन चार दिन में मिल जाएगा। यदि कोई योग है, कोई प्रॉब्लम है कुंडली में तो समय लग जाता है, क्योंकि हम आम एस्ट्रोलॉजर की तरह नहीं देखते हैं कि महादशा अंतर्दशा देखी और उसी समय बता दिया लाभ हो ना हो। हम उसकी पूरी स्टडी करते हैं, इसमें कौन कौन सा योग है, कैसे योग बनेगा, कैसे लाभ होगा। यदि हमें योग मिल जाए तो उसमें फिर टाइम लगता है, इसलिए समय ज़रूर दिया कीजिए जहाँ भी एस्ट्रोलॉजर को आप जन्म कुंडली दिखाते हैं। हाँ, लाभ आपको अवश्य होगा, ज़िंदगी आपकी बदल जाएगी, ये बात पक्की है। तो आप यदि जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं तो आप जन्म कुंडली दिखा सकते हैं। यदि आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। फालतू के मैसेज कृपया मत किया करें, जो आप चित्र भेज देते हैं, फूलों की फ़ोटो भेज देते हैं, वो मत भेजा करें, वो हमें डिस्टर्ब करते हैं। हमें आप भगवान का नाम लिखकर भेजेंगे तो हमें खुशी होगी, फालतू के मैसेज देखकर खुशी नहीं होती है। और वैसे भी जब आप अपना कोई सवाल लिखकर पांच मैसेज दूसरे इधर उधर के भेज देते हैं तो आपका सवाल बीच में दब जाता है, पता ही नहीं चलता और हमें लगता है ऐसे ही किसी ने भेजा है, हम उस उसको छोड़ के आगे चले जाते हैं। इसलिए जब आप सवाल लिखें तो फिर कोई मैसेज मत करें, ताकि सीधा ध्यान सवाल की तरफ जाए। तो अब इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
और फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ पर कोई नहीं उठाता है। Nine eight one double four five zero eight zero two मेरा नंबर है, व्हाट्सएप भी नंबर है, पेटीएम नंबर भी यही है, व्हाट्सएप नंबर भी यही है, गूगल पे नंबर भी यही है। तो अब इजाज़त दीजिए, नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।
ओ।